नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Asha Gavade, gynaecologist and IVF consultant, Umang hospital Hadapsar Pune से मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बेसिकली हमारा जो वीक बाय वीक सीरीज चल रहा है उसके नेक्स्ट वीक का वीडियो लेके आई हूँ मैं कि प्रेगनेंसी का आपका 32 वीक्स कैसे रहेगा। आपको आठवां महीना चल रहा है, आपके मन की एंग्जाइटी अभी बहुत ही ज़्यादा बढ़ी रहती है, आपके घर के लोग भी बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हैं कि अभी आठवां महीना है। इन जनरल लोगों के मन में आठवें महीने के बारे में थोड़ी सी निगेटिविटी रहती है। महाराष्ट्रियन लोगों में तो बहुत ही ज़्यादा रहती है कि आठवें महीने में कॉम्प्लिकेशन होने की रिस्क ज़्यादा रहती है। तो ये वीक में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आपके बेबी में क्या-क्या नए चेंजेस रहेंगे, आप में क्या नए चेंजेस रहेंगे, कौन से कौन से नए टिप्स आपको फॉलो करने हैं, कौन से कौन से चेकलिस्ट आपको फॉलो करने हैं। तो पहले पॉइंट पे आते हैं कि आपके बेबी में क्या चेंजेस आएंगे। तो बच्चे का हाइट अगर आप पूछेंगे 41 टू 42 सेंटीमीटर तक रहेगा। बच्चे का वेट अभी काफ़ी ज़्यादा रहेगा, एक सोलह सौ से 1800 ग्राम तक, मानो कि 1.6 टू 1.8 केजी तक बच्चे का वेट रहेगा। बच्चे का वेट क्यों बढ़ता है? क्योंकि मसल मास बेबी का बढ़ रहा है, बच्चे के स्किन के अंडर फैट डिपोजिशन बढ़ रहा है, बच्चे की स्किन में चेंजेस आते हैं एकदम से। पहले जैसे बेबी की स्किन पूरी ट्रांसपेरेंट रहती थी, तो अभी अपने एडल्ट के जैसे थोड़ी ओपेक दिखने लगेगी क्योंकि उसके स्किन के नीचे फैट डिपोजिशन बढ़ रहा है। बच्चे के सभी ऑर्गन्स तो पूरे डेवलप हुए रहते, लेकिन जो लंग्स है वो थोड़े डेवलपिंग स्टेज में रहते अभी भी। आ, बच्चा ब्रीदिंग की प्रैक्टिस करता है। ब्रीदिंग की प्रैक्टिस कैसे करेगा? तो जो एमनियोटिक फ्लूइड है वो स्वॉलो करेगा और उसको फिर से एक्सपेल करेगा, तो लंग्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे और रिलैक्स हो जाएंगे। तो बाद में डिलीवरी के बाद उसको ब्रीदिंग के लिए वो थोड़ा ईजी जाता है। आ, बच्चा पोजीशन ऑक्यूपाई करता है। 90% बेबी लॉन्जिट्यूडनल लाई यानी vertical position with head down ऐसा पोजीशन ऑक्यूपाई करते हैं, जिसको हम लोग लॉन्जिट्यूडनल लाई बोलते हैं, क्योंकि बच्चे का हेड जो है वो रेस्ट ऑफ द बॉडी से थोड़ा भारी रहता है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से बच्चे का हेड नीचे चला जाता है। लेकिन एक टेन परसेंट बच्चों में कभी-कभी ब्रिज पोजीशन रहती है, यानी उल्टा बच्चा रहता है, हेड ऊपर रहता है, तिरछा रहता है, जिसको ऑब्लिक लाई बोलते हैं हम लोग, या आड़ा रहता है जिसको ट्रांसवर्स लाई बोलते हैं। और लास्ट इंपॉर्टेंट नया चेंज रहेगा बेबी में कि उसका स्लीप साइकिल थोड़ा अभी अच्छे से सेट हो जाएगा। एक ऑन एन एवरेज पाँच से छः घंटा बच्चा सोता है, फिर खेलता है, एक्टिव रहता है और फिर से सोता है, तो ये स्लीप साइकिल बेबी की अच्छे से सेट हो जाएंगे। तो आइए मम्मीज देखते हैं कि आप में क्या-क्या नए चेंजेस रहेंगे, जो कि हम लोगों ने लास्ट वीक में डिस्कस करें कि ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं हम लोग, फॉल्स लेबर पेन, जो आपके अभी काफ़ी पीक लेवल पे रहेंगे। ये फॉल्स लेबर पेन यानी वर्ड में ही लिखा है कि फॉल्स रहते, वो झूठे लेबर पेन रहते। आपको इरेगुलर कभी तो आपका टमी टाइट हो जाएगा, ऊपर से नीचे तक आपका टमी टाइट हो जाएगा, एक 15 टू 20 सेकेंड तक रहेगा, कभी-कभी वो एक से दो मिनट तक भी मैक्सिमम रह सकता है।
और ये मानो एक वार्म अप है आपको नॉर्मल डिलीवरी के लिए रेडी करने के लिए या फिर आपको लेबर पेन सहन करने के लिए। तो आपके बैक के और यूट्रस के मसल्स टेम्पररी कॉन्ट्रैक्ट होते, रिलैक्स होते, कॉन्ट्रैक्ट होते, रिलैक्स हो जाते, तो आपकी बॉडी रेडी हो रही नॉर्मल डिलीवरी के लेबर पेन सहन करने के लिए, जो बहुत ही नॉर्मल सिम्टम है ये आठवें और नाइन्थ मंथ में, जिसको हम लोग ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। बाकी जो प्रेगनेंसी रिलेटेड सिम्टम्स है जो आपको पहले से चल रहे हैं, मानो बच्चे का वेट बढ़ रहा है उसकी वजह से आपके इंटेस्टाइन पे प्रेशर आता है तो आपको कॉन्स्टिपेशन की तकलीफ बढ़ती है, आपको पाइल्स की तकलीफ बढ़ती है, वो बच्चे का वेट बढ़ रहा है बहुत ज़्यादा तो इसकी वजह से आपके पैरों पे स्वेलिंग आता है, तो पैरों का स्वेलिंग बढ़ता है, आपको नी में या सोल में तलवे में पेन बढ़ता है, आपका बैक पेन बढ़ता है, आपका बीपी काफ़ी फ्लक्चुएट होते रहता है तो उसकी वजह से आपको चक्कर आने की तकलीफ थोड़ी और ज़्यादा बढ़ती है, आपकी स्किन काफ़ी ड्राई हो जाती है, आपकी टमी अच्छे से स्ट्रेच होती है, टमी एक्सपांड होती है तो आपकी स्किन भी स्ट्रेच हो जाती है टमी के ऊपर, तो उसकी वजह से आपके स्ट्रेच मार्क बढ़ते हैं और उसकी वजह से ईचिंग भी बढ़ता है। इसके साथ में आपके पैरों पे अगर ब्लू कलर के वेंस दिख रहे हैं, जिसको हम लोग वेरिकोज वेंस बोलते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा नॉर्मल सिम्टम रहता है ये टाइम पे। तो फ्रेंड्स आते हैं कि 32 वीक्स में अभी आपको कौन से कौन से टिप्स फॉलो करने हैं, जो हर वीडियो में मैं बताती हूँ। बेसिक आपको प्रेगनेंसी में डाइट चार्ट फॉलो करना है, आपको दो-दो घंटे में खाना है। इसके आगे डाइट चार्ट क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपका बेबी हर दो घंटे में, हर डेढ़ घंटे में यूरिन पास करता है और उसका स्टमक एम्प्टी होता है। बच्चा पेट में अंदर से खाना नहीं खाता है, जो आपके प्लेसेंटा के थ्रू ब्लड जा रहा है और जो एमनियोटिक फ्लूइड में न्यूट्रिएंट्स है वही बच्चा सॉलो करता है और वही उससे ही बच्चे का पेट भरता है। लेकिन बच्चे ने जैसे यूरिन करा कि उसका स्टमक एम्प्टी होता है, तो स्ट्रिक्टली आपको दो-दो घंटे में खाना है। बेबी मूवमेंट पे ध्यान रखना है क्योंकि अभी किक्स बहुत स्ट्रांग रहते हैं, तो बेबी मूवमेंट पे ट्रैक रखना है आपको। आपको पानी काफ़ी लेना है, तीन से चार लीटर पानी लेना है चौबीस घंटे में। अगर आपको थ्री डी या फोर डी सोनोग्राफी करनी है और वो अगर आपकी मिस हुई है तो वो आपको करके लेनी है। आपको आपके मेडिसिन टाइम पे लेना है, आपको आपके विजिट मिस नहीं करना है, आपके डॉक्टर के विजिट जो टाइम पे आपको बताए हैं वो टाइम पे आपको जाके करना है। आपको स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करने हैं ताकि आपके पैरों पे और हाथों पे स्वेलिंग नहीं आएगा। आपके पैरों पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ रहा है, आपको बहुत ज़्यादा लेग्स में क्रैम्प हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा बैक पेन हो रहा है, तो रात को सोते वक्त बढ़िया ऑयल से मसाज करो, अपना नॉर्मल हेयर ऑयल रहता है उससे मसाज करो। रात को सोते वक्त पैर थोड़ा से ऊपर करके सो, सोते जाओ ताकि ये पैरों का स्वेलिंग नहीं बढ़ेगा। ऑफिस में काम करते वक्त पैर के नीचे स्टूल रख के पैर थोड़े से ऊपर करके बैठते जाओ। डेली कोकोनट वाटर लेते जाओ। अगर आपने पेल्विक एक्सरसाइज शुरू नहीं करे हैं तो ये आठवें महीने में पेल्विक एक्सरसाइज स्टार्ट करो, जो नॉर्मल डिलीवरी के लिए आपको काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। अगर आपने वॉक शुरू नहीं करा है तो आप वॉक स्टार्ट करो, कम से कम दिन में एक घंटा वॉक करो, ब्रेक ब्रेक में करते जाओ, सुबह आधा घंटा करो, और शाम को आधा घंटा करते जाओ। अगर प्रेगनेंसी में आपको डायबिटीज़ डिटेक्ट हुआ है या आपको ब्लड प्रेशर डिटेक्ट हुआ है या आपको लीवर का प्रॉब्लम डिटेक्ट हुआ है तो ये सब चीज़ों का आप फॉलोअप लेते रहो। आजकल होम बीपी मॉनिटरिंग करते पेशेंट खुद से बीपी लेते हैं, शुगर के लिए ग्लूकोमीटर घर पे रखते हैं, तो खुद से खुद आपका शुगर और बीपी मॉनिटर करते रहो और आपके डॉक्टर को इन्फॉर्म करते रहो। तो एंड पॉइंट पे आते फ्रेंड्स कि ये 32 वीक्स में आपको कौन सी कौन सी चेकलिस्ट फॉलो करनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आठवां महीना चला है, फाइव परसेंट लोगों की प्रीटर्म डिलीवरी हो जाती है ये टाइम पे, तो आपको आपकी हॉस्पिटल बैग रेडी रखनी है। आपको आपके डॉक्टर फाइनलाइज करने हैं, आपको होम टाउन जाना है या आपको ये डॉक्टर के पास ही डिलीवरी करनी है। आपको हॉस्पिटल भी फाइनल करके रखना है, हॉस्पिटल का पैकेज आपको देख के रखना है, रूम कौन सा लेना है वो भी देख के रखना है, एम्बुलेंस का नंबर लेना है, इंश्योरेंस का अगर आपको कुछ पूछना है तो वो आपको इंक्वायरी करके रखनी है। आपको अगर स्टेम सेल बैंकिंग करना है तो वो लोगों से आपको बात करनी है। अगर आपका मैटरनिटी फ़ोटोशूट बाकी है तो जल्दी जल्दी मैटरनिटी गाउन्स खरीद के वो फ़ोटोशूट आपको करके लेना है। अगर आपका बेबी शावर का इवेंट बाकी है तो वो आपको कंप्लीट करके लेना है। आपको याद से फ्लैट कलर के शूज़ पहनना शुरू करना है, लूज़ ड्रेसेस खरीदने हैं, फीडिंग गाउन खरीद के रखने हैं। तो फ्रेंड्स, अपना जो आज का 32 वीक्स का वीडियो है, आपके बेबी में क्या नए चेंजेस रहेंगे, आप में क्या नए चेंजेस रहेंगे और आपको कौन से कौन से नए टिप्स और चेकलिस्ट फॉलो करने हैं, वो अगर आपको यूज़फुल लगा होगा, आपको पसंद आया होगा तो हमारे वीडियो को लाइक करो, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.